निश्चित रूप से जम्मू कश्मीर की जनता भारी मतदान कर रही है। मैं सभी नागरिकों से निवेदन करता हूं, पहले फेज और दूसरे फेज से की ही तरह आप घरों से निकलिए और एक बड़ा टारगेट लेकर निकलिए, अपना मत दीजिए। आपका मतदान आपका नेता चुनेगा। ये बायकाट की पॉलिटिक्स करने वाले भारी मतदान नहीं चाहते हैं, लेकिन आपका मतदान जम्मू कश्मीर में लोकतंत्र को मजबूत करेगा और निश्चित रूप से बुलेट पर बैलेट की विजय का दिन एक तारीख है। अलगाववाद पर इंसानियत, भाईचारा और राष्ट्रवाद की जीत का दिन है। शांति, स्थिरता और विकास का दिन है। इन तीन परिवारों ने जम्मू कश्मीर के नागरिकों को ए के फोर्टी सेवन बम, पत्थर, गोलियां, बंदूकें दी। प्रधानमंत्री मोदी ने नौजवानों के हाथ में रोजगार दिया है, पर्यटन दिया है, उद्योग दिया है, लैपटॉप दिया है, तरक्की दी है, एक सपना दिया है जो निश्चित रूप से पूरा होगा। आज उमर अब्दुल्ला साहब, राहुल गांधी, महबूबा जी, रशीद साहब, ये सभी कह रहे हैं कि जेल में बैठे हुए लोगों को छोड़ देंगे। अब्दुल्ला साहब किसको छोड़ना चाहते हैं? कौन है आपके एजेंडे में? आप जम्मू कश्मीर की शांति और विकास को ग्रहण लगाना चाहते हो, जो किसी भी सूरत में जम्मू कश्मीर की जनता होने नहीं देगी। नौजवानों ने आतंकवाद का रास्ता छोड़ दिया है, अब विकास की ओर बढ़े हैं, अलगाववाद छोड़ दिया है, अब तरक्की की ओर बढ़े हैं। उनके भविष्य को सोचते हुए, जम्मू कश्मीर के भविष्य को सोचते हुए, अलगाववाद की सोच को, अलगाववादियों वाले भाषणों को छोड़ दें अब्दुल्ला साहब, मुफ्ती बहन। अब जम्मू कश्मीर को आगे बढ़ने दें। जम्मू कश्मीर की जनता आपको नकारने वाली है। और स्टेटहुड की जो बात आप करते हैं, स्टेटहुड अगर कोई दे सकता है तो केंद्र की नरेंद्र मोदी की सरकार ही दे सकती है। और सेंटर ने इसके लिए घोषणा की है कि हम स्टेटहुड देंगे, लेकिन आप बासी कड़ी में उबाल डाले हो, ये बासी कड़ी का उबाल चलने वाला नहीं है। और निश्चित रूप से एक अक्टूबर एक टर्निंग पॉइंट होगा और जम्मू कश्मीर की जनता पहले दो फेसेस के तरह तीसरे फेस में भी भारी पोलिंग करेंगी और बैलेट विजयी होगा, लोकतंत्र विजयी होगा, जनता की भावनाएं विजय होंगी, जनता अपना नेता चुनेंगी और मत पेटियां नेता तय करेंगी। किसी बड़े परिवार की मां का पेट नहीं, मत पेटी तय करेगी कि जम्मू कश्मीर का नेता कौन होगा।
सर आप हैं तो क्या लग रहा है?
हम तो सैंतालीस की सैंतालीस कश्मीर की और तरतालीस की तरतालीस जम्मू की, दोनों और पूरी तरह केंद्रित कर रहे हैं। हम उमर अब्दुल्ला की तरह नहीं है, जिन्हें स्पष्ट दिख रहा है कि चुनाव वो हार रहे हैं, इसीलिए वो कह रहे हैं कि हंग असेंबली आएगी। ये हंग असेंबली की बात ये बताती है कि उमर अब्दुल्ला नैतिक रूप से लड़ाई हार चुके हैं। बार बार उनका कहना कि राहुल गांधी परफॉर्म नहीं कर रहे, इसका मतलब उन्हें समझ आ गया है कि उनका सुपड़ा जनता साफ कर चुकी है और अप्रैल 2024 रिपीट होने वाला है। उमर अब्दुल्ला भी दोनों सीटों से हारेंगे और मुफ्ती परिवार, नेहरू गांधी परिवार भी चुनाव हारेगा, जम्मू कश्मीर का आम नागरिक जीतेगा।